नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम सौरभ कुमार है और मैं आप लोग को यहाँ पर बिहार लोक सेवा आयोग BPSC का मेंस पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। और आपका ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होगा, ठीक है। तो इस किताब से हम लोग पढ़ने जा रहे हैं आपका जीएस का पेपर वन और जीएस का पेपर वन। आज हम आपका SECTION -II पढ़ेंगे, राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय महत्व का जो भी आपका वर्तमान घटना चक्र का जो भी क्वेश्चन आया है पिछले पाँच वर्षों में, उसी को हम लोग यहाँ पर पढ़ेंगे, ठीक है। और आपका यहाँ पर तीन क्वेश्चन होता है, ठीक है। तो जीएस आपका जो पेपर वन तीन सौ नंबर का होता है, ठीक है, जिसमें से आपका SECTION -II से आपका तीन, वन हंड्रेड फोर्टीन मार्क्स का होता है और एक क्वेश्चन जो है आपका थर्टी एट मार्क्स का होता है, ठीक है। तो एक क्वेश्चन आपका थर्टी एट मार्क्स का, टोटल वन हंड्रेड फोर्टीन मार्क्स का, और ठीक है टोटल आपका थ्री क्वेश्चन होंगे, ठीक है। तो आपका करंट अफेयर से तीन क्वेश्चन होता है आपको, ठीक है, और लगभग अप्रॉक्स पाँच छः क्वेश्चन होंगे, ठीक है। आपको छः में से तीन करना होगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा जो है SECTION -II राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय महत्व के वर्तमान घटना चक्र, जो कि आपका चौंसठवीं BPSC मुख्य परीक्षा मेंस का दो हज़ार उन्नीस में जो क्वेश्चन पूछा गया सेकंड क्वेश्चन, चाबहार बंदरगाह से होने वाले, तो चाबहार बंदरगाह से होने वाले भारत के नए आयात निर्यात एक्सपोर्ट इंपोर्ट जो आपका रूट है के प्रमोचन से अफगानिस्तान और भारत के बीच व्यापार प्रोत्साहन की संभावनाओं की विवेचना कीजिए, ठीक है। तो इसको बताना है, ठीक है। तो आपका आज क्वेश्चन नंबर टू होगा, ठीक है। तो आपका करंट अफेयर्स का सेकंड क्वेश्चन होने जा रहा है, ठीक है। देखिए आपके सामने यहाँ पर आ गया, हम लोग हम लोग इसको लाइन बाय लाइन पढ़ेंगे, ठीक है। एक मिनट थोड़ा सा वेट कीजिएगा, एक मिनट। क्वेश्चन टू आपका क्वेश्चन सेकंड था, चाबहार बंदरगाह से होने वाले भारत के नए आयात निर्यात मार्ग के प्रमोचन से अफगानिस्तान और भारत के बीच व्यापार प्रोत्साहन की संभावनाओं की विवेचना कीजिए। और ये आपका क्वेश्चन चौंसठवीं BPSC दो हज़ार उन्नीस में पूछा गया, ठीक है। तो चाबहार बंदरगाह, तो चाबहार बंदरगाह भारत द्वारा ईरान में विकसित किया गया। तो चाबहार बंदरगाह भारत द्वारा ईरान में विकसित किया गया है। भारत की ओर से ईरान, तो भारत की ओर से ईरान स्थित चाबहार बंदरगाह को विकसित करने की रणनीति दो हज़ार तीन में बनाई गई थी, ठीक है। तो भारत की ओर से ईरान स्थित चाबहार बंदरगाह को विकसित करने की रणनीति दो हज़ार तीन में बनाई गई थी, लेकिन ईरान के उत्साह में कमी और बाद में इस, उस पर अंतर्राष्ट्रीय प्रतिबंध लगने की वजह से बात आगे नहीं बढ़ पाई थी। इसके बाद मई दो हज़ार पंद्रह में पुनः भारत और ईरान के बीच चाबहार परियोजना पर चर्चा हुई तथा इसके विकास को लेकर सहमति बनी और दिसंबर दो हज़ार अठारह में चाबहार बंदरगाह क्रियाशील हो गया है और तथा इसके कामकाज पर भारत का नियंत्रण हो गया, ठीक है। तो चाबहार बंदरगाह भारत ईरान भारत द्वारा ईरान में विकसित किया गया, ठीक है। और भारत की ओर से ईरान स्थित चाबहार बंदरगाह को विकसित करने की रणनीति दो हज़ार तीन में बनाई गई थी, लेकिन ईरान के उत्साह में कमी और बाद में उस पर अंतर्राष्ट्रीय प्रतिबंध लगने की वजह से बातें आगे नहीं बढ़ पाई थी। और इसके बाद मई दो हज़ार पंद्रह में पुनः भारत और ईरान के बीच चाबहार परियोजना पर चर्चा हुई तथा इसके विकास को लेकर सहमति बनी। दिसंबर दो हज़ार अठारह में चाबहार बंदरगाह क्रियाशील हो गया तथा इसके कामकाज पर भारत का नियंत्रण हो गया है, ठीक है।
इस बंदरगाह के क्रियाशील तो इस बंदरगाह के क्रियाशील होने से भारत और ईरान के बीच आर्थिक और रणनीतिक संबंधों में मजबूती तो मिली ही है और साथ ही चाबहार बंदरगाह से होने वाले भारत के नए, एक नए भारत के नए आयात निर्यात मार्ग की शुरुआत से अफगानिस्तान और भारत के बीच व्यापार प्रोत्साहन की अनेक संभावनाएँ प्रबल हुई है, ठीक है। तो इस बंदरगाह के क्रियाशील होने से भारत और ईरान के बीच आर्थिक और रणनीतिक संबंधों में मजबूती तो मिली ही है और साथ ही चाबहार बंदरगाह से होने वाले भारत के नए आयात निर्यात मार्ग की शुरुआत से अफगानिस्तान और भारत के बीच व्यापार प्रोत्साहन का अनेक संभावनाएँ प्रबल हुई है, ठीक है। चाबहार बंदरगाह से तो चाबहार बंदरगाह से होने वाले भारत के एक नए आयात निर्यात मार्ग के प्रमोचन से अफगानिस्तान और भारत के बीच व्यापार प्रोत्साहन की संभावनाओं को निम्नलिखित बिंदुओं को तहत देखा जा सकता है, ठीक है। तो चाबहार बंदरगाह से होने वाले भारत के नए आयात निर्यात मार्ग के प्रमोचन से अफगानिस्तान और भारत के बीच जो है व्यापार प्रोत्साहन की संभावनाओं को निम्नलिखित बिंदुओं के तहत देखा जा सकता है, ठीक है। तो भारत के लिए तो भारत के लिए चाबहार की अत्यधिक उपयोगिता है। तो भारत के लिए चाबहार की अत्यधिक उपयोगिता है। भारत यह मानता है कि तो भारत यह मानता है कि बंदरगाहों, सड़कों और रेल कनेक्टिविटी के विकास से भारत, ईरान और अफगानिस्तान तीनों देशों में रोजगार के नए अवसर पैदा होंगे और इन देशों में समृद्धि आएगी, ठीक है। आर्थिक वृद्धि और तो आर्थिक वृद्धि और विकास और विकास से व्यापार का पुनर्गठन होगा और इस समझौते के लागू होने से भारत, अफगानिस्तान और ईरान के बीच व्यापार की लागत में कमी तथा निजी क्षेत्र के व्यापार प्रयासों का बढ़ावा मिलेगा, ठीक है। चाबहार के संचालन तो चाबहार के संचालन से भारत पाकिस्तान को बाईपास कर सकेगा और भारत अफगानिस्तान में माल की आपूर्ति को बढ़ावा दे सकेगा। क्षेत्रीय आर्थिक संपर्क केंद्र के रूप में चाबहार के महत्व के मद्देनजर भारत ने अफगानिस्तान को 1.3 लाख टन गेहूँ से भरा पहला जहाज इसी बंदरगाह से बंदरगाह से बंदरगाह के रास्ते से भेजा था, ठीक है। तो चाबहार के संचालन से भारत पाकिस्तान को बाईपास कर सकेगा, ठीक है, और भारत अफगानिस्तान में माल की आपूर्ति को बढ़ावा दे सकेगा और क्षेत्रीय आर्थिक संपर्क केंद्र के रूप में चाबहार के महत्व के मद्देनजर भारत ने अफगानिस्तान को 1.3 लाख टन गेहूँ से भरा पहला जहाज इसी बंदरगाह के रास्ते भेजा था। चाबहार पोर्ट चाबहार पोर्ट का एक लाभ यह भी है कि यह पाकिस्तान में चीन द्वारा चलाए जा रहे ग्वादर पोर्ट से केवल सौ किलोमीटर दूर है और इससे भारत चीन को प्रति संतुलित कर सकता है, ठीक है। तो चाबहार पोर्ट का लाभ यह भी है कि यह पाकिस्तान में चीन द्वारा चलाए जा रहे ग्वादर पोर्ट से केवल सौ किलोमीटर दूर है और इससे भारत चीन को प्रति संतुलित कर सकता है। चीन अपने छियालीस अरब डॉलर तो चीन अपने छियालीस अरब डॉलर के चीन पाकिस्तान आर्थिक गलियारे कार्यक्रम के तहत ही इस पोर्ट को विकसित कर रहा है और और इसके ज़रिए एशिया में नए व्यापार और परिवहन मार्ग खोलना चाहता है। अतः चाबहार पोर्ट इस तो चाबहार पोर्ट इस संबंध में भी भारत और अफ़गानिस्तान के बीच आर्थिक सहयोग को सुदृढ़ करने का विकल्प उपलब्ध कराता है।
देख मिट्ठू देख देख।
ईरान के दक्षिण पूर्वी भाग में तो ईरान के दक्षिण पूर्वी भाग में सिस्तान, बलूचिस्तान प्रांत में स्थित चाबहार रणनीतिक रूप से अत्यंत महत्वपूर्ण है और इसका, इसके ज़रिए भारत को ईरान, अफ़गानिस्तान सहित पूरे मध्य एशिया, रूस और यूरोप से भी कारोबार करने का नया रास्ता मिला है, मिल गया है। अरब सागर में स्थित तो अरब सागर में स्थित इस बंदरगाह के ज़रिए भारत, ईरान और अफ़गानिस्तान के बीच एक नए ट्रांजिट रूट भी की भी शुरुआत हो रही है, जिससे तीन देशों के बीच व्यापार मज़बूत होगा, ठीक है। तो ईरान के दक्षिण पूर्वी भाग में सिस्तान बलूचिस्तान प्रांत में स्थित चाबहार रणनीतिक रूप से अत्यंत महत्वपूर्ण है और इसके ज़रिए भारत को ईरान, अफ़गानिस्तान सहित पूरे मध्य एशिया, रूस और यूरोप से भी कारोबार करने का नया रास्ता मिल गया है। अरब सागर में स्थित इस बंदरगाह के ज़रिए भारत, ईरान और अफ़गानिस्तान के बीच एक नए ट्रांजिट रूट की शुरुआत हो रही है, जिससे तीन देशों के बीच व्यापार मज़बूत होगा। इसके अलावा चाबहार बंदरगाह, इसके अलावा चाबहार बंदरगाह भारत के लिए अफ़गानिस्तान तक पहुँच का सुगम ज़रिया बनेगा और अभी तक सबसे सुगम रास्ता पाकिस्तान होकर जाता है, लेकिन पाकिस्तान को पाकिस्तान को पाकिस्तान को ईरान को लेकर आपत्ति रही है और अफ़गानिस्तान तक भारत की पहुँच को बाधित करने का वह हर संभव प्रयास करता रहा है, ठीक है। लेकिन इस बंदरगाह के ज़रिए तो लेकिन इस बंदरगाह के ज़रिए जब भारत के लिए अफ़गानिस्तान तक पहुँच बना, बनाना आसान हो, हो गया है, ठीक है। तो लेकिन इस बंदरगाह के ज़रिए अब भारत के लिए अफ़गानिस्तान तक पहुँच बनाना आसान हो गया। भारत पाकिस्तान के बिना तो भारत पाकिस्तान के बिना अफ़गानिस्तान से जुड़ सकेगा। भारत को पश्चिमी एशिया से जुड़ने का सीधा रास्ता उपलब्ध कराएगा और <clears throat> और इससे इसमें पाकिस्तान का कोई दखल नहीं होगा। यहाँ उल्लेखनीय है कि अमेरिका ने ईरान पर प्रतिबंध लगा दिया, लेकिन आ, उसने चाबहार बंदरगाह को इन प्रतिबंधों से छूट दी है, क्योंकि अफ़गानिस्तान के विकास और वहाँ मानवीय राहत पहुँचाने के लिए ऐसा करना ज़रूरी था। भारत के आग्रह पर तो भारत के आग्रह पर अमेरिका ने इस बंदरगाह को ईरान पर लगे प्रतिबंधों से मुक्त मुक्त रखा है, ठीक है।
तो यहाँ उल्लेखनीय है कि अमेरिका ने ईरान पर प्रतिबंध लगा दिया, लेकिन उसने चाबहार बंदरगाह को इन प्रतिबंधों से छूट दी है, क्योंकि अफ़गानिस्तान के विकास और वहाँ मानवीय राहत पहुँचाने के लिए ऐसा करना ज़रूरी था। भारत के आग्रह पर अमेरिका ने इस बंदरगाह को ईरान पर लगे प्रतिबंधों से मुक्त रखा है। वर्ष दो हज़ार अठारह में तो वर्ष दो हज़ार अठारह से अफ़गानिस्तान ने भारत को निर्यात के लिए ईरान के चाबहार के रास्ते एक नया रूट खोल दिया है। दरअसल चारों तरफ़ ज़मीन से घिरा युद्धग्रस्त देश अफ़गानिस्तान अपनी अर्थव्यवस्था को सुधारने के लिए विदेशी बाजारों तक पहुँच बना रहा है, ठीक है। और इसी वर्ष संतावन टन सूखे मेवे, टेक्सटाइल, कालीन और खनिज पदार्थ लेकर तेईस ट्रक को पश्चिमी अफ़गानिस्तान के शहर जराम से ईरान के चाबहार पोर्ट को रवाना किया है, ठीक है। तो वर्ष दो अठारह से अफ़गानिस्तान से ने भारत को निर्यात के लिए ईरान के चाबहार के रास्ते एक नया रूट खोल दिया है। दरअसल चारों तरफ़ ज़मीन से घिरा युद्धग्रस्त अफ़गानिस्तान अपनी अर्थव्यवस्था को सुधारने के लिए विदेशी बाज़ार तक पहुँच बना रहा है और इसी वर्ष संतावन फिफ्टी सेवन टन सूखे मेवे, टेक्सटाइल, कालीन और खनिज पदार्थ लेकर तेईस ट्रकों को पश्चिमी अफ़गानिस्तान के शहर जराम से ईरान के चाबहार पोर्ट को रवाना किया है। यह सामान जहाज़ के ज़रिए मुंबई पहुँचा। निर्यात के लिए नए रूट की शुरुआत करते हुए राष्ट्रपति ने कहा कि व्यापार घाटे को कम करने के लिए अफ़गानिस्तान धीरे धीरे निर्यात में सुधार कर रहा है और इस प्रकार चाबहार पोर्ट भारत, ईरान और अफ़गानिस्तान के बीच स्वस्थ सहयोग का नतीजा है और यह आर्थिक वृद्धि सुनिश्चित करेगा, ठीक है। इससे पहले भारत ने, इससे पहले भारत ने चाबहार पोर्ट के ज़रिए ही अफ़गानिस्तान को ग्यारह लाख टन गेहूँ और 2000 टन मसूर की दाल का निर्यात किया था। वर्ष 2018 में तो वर्ष 2018 में अफ़गानिस्तान ने भारत को 740 मिलियन डॉलर का निर्यात किया था, ठीक है। और यह उसका सबसे बड़ा निर्यातक केंद्र है, ठीक है। ईरान का बंदरगाह तो ईरान का बंदरगाह चाबहार अफ़गानिस्तान का, अफ़गानिस्तान अफ़गानिस्तान की समुद्र तक आसान पहुँचा देता है, ठीक है, आसान से पहुँचा देता है, ठीक है। इस रूट को, इस रूट को विकसित करने में भारत ने मदद की है, जो दोनों देशों को पाकिस्तान को दरकिनार करते हुए व्यापार की सुविधा देता है। इस प्रकार चाबहार बंदरगाह, इस प्रकार चाबहार बंदरगाह से होने वाले भारत के नए आयात निर्यात मार्ग की शुरुआत से अफ़गानिस्तान और भारत के बीच व्यापार प्रोत्साहन की संभावनाओं में वृद्धि हुई है और इससे भारत अफ़गानिस्तान की स्थिरता के साथ शांति एवं सुरक्षा में सहयोग कर सकेगा। साथ ही ईरान और अफ़गानिस्तान के माध्यम से भारत, पाकिस्तान और चीन को संतुलित करते हुए इस क्षेत्र में अपने हितों को सुरक्षित रखेगा, रख पाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार हमारा आज का जो क्वेश्चन नंबर टू था हमने कंप्लीट कर लिया। कल हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री होगा करंट अफेयर्स का, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद।